सो हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आज के वीडियो में। बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है, एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट भी होने वाला है चैनल पर एंड इसके साथ ही एक बहुत इंपॉर्टेंट स्टॉक के बारे में बात करने वाला हूँ। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को विदाउट एनी डिले। पहले मैं आपको बता दूं कि किसी भी तरह का किसी भी वीडियो में मेरा पहला चैनल, दूसरा चैनल, कहीं पर भी कोई रिकमेंडेशन नहीं है, कोई कॉल टिप नहीं है, प्योरली एजुकेशनल पर्पस का ये वीडियो यहाँ पे होने वाला है। अगर आपको इन्वेस्ट करना है, ट्रेड करना है तो आप अपने प्रॉपर एनालिसिस करने के बाद ही कुछ करना। स्टार्ट करते हैं। मैंने पहले बोला अनाउंसमेंट के बारे में, तो पहले अनाउंसमेंट के बारे में दो तीन मिनट बात करते हैं, एक दो मिनट, उसके बाद आगे हम बढ़ेंगे स्टॉक के ऊपर। तो यहाँ पे आप देख सकते हो टू के सब्सक्राइबर्स यहाँ पे हमारा कंप्लीट होने वाला है एंड हमारे मेन चैनल पर भी एट, एट थाउजेंड मतलब एट के सब्सक्राइबर्स होने वाले, बट इसमें फिर भी थोड़ा टाइम है। तो यहाँ पे मैं अपने सब्सक्राइबर्स के लिए, फैमिली के लिए, पूरे आ, दोनों चैनल को मिला करके जो हमारी फैमिली है, इसके लिए मैं दो नई चीज़ें कर रहा हूँ। वो दो नई दो नई चीज़ क्या है? सबसे पहला, मैं यहाँ पे अपना ट्विटर हैंडल ज़रूर से आपके साथ शेयर कर दूंगा एक दो दिनों में, एंड सेकंड टेलीग्राम ग्रुप, ये दोनों चीज़ आपको मिलेगा। अब इससे फ़ायदा क्या होगा मैं आपको एक मिनट में बताता हूँ। सिंपल है, देखो अगर कोई भी अपडेट आता है तो ये पॉसिबल नहीं होता कि उसके ऊपर एक डिटेल्ड वीडियो बनाने के बाद मैं जो है आपको ऑन टाइम, मतलब जिस जैसे ही न्यूज़ आया उसके तुरंत ही दस पंद्रह मिनट में दो, इट इज़ इम्पॉसिबल, क्योंकि उसमें वीडियो बनाना होता है, शूट करने के बाद एडिट करना होता है, थंबनेल्स बनाने होते हैं, बहुत कुछ चीज़ें होती है, डिस्क्रिप्शन होता है और बहुत चीज़ें होती है, ठीक है। खैर उनके बारे में बात अभी थोड़ा लेट से करेंगे, उतना डिटेल में जाने की बात भी नहीं है। तो यहाँ पे इतने चीज़ों के बाद एक वीडियो अपलोड होता है और यहाँ पे अगर मुझे कोई अपडेट मिला एंड क्विक अपडेट मुझे आप तक पहुंचाना है तो ये मेरे लिए लगभग इम्पॉसिबल टाइप का ये आप समझ सकते हो। तो इसके लिए जो है यहाँ पे टेलीग्राम ग्रुप एंड यहाँ पे ट्विटर, दोनों ही, ट्विटर को मैं एक्स लिख रहा हूँ फिलहाल के लिए, यहाँ पे दोनों ही मैं प्रोवाइड करूँगा, दोनों जगह मैं पोस्ट कर दूंगा। टेलीग्राम ग्रुप पे थोड़ा ज़्यादा एक्टिव रहूँगा, ट्विटर पे भी लगभग एक्टिव रहूँगा और दोनों जगह पे आपको फ़ायदा मिलता रहेगा। इन केस अगर आपका टेलीग्राम ग्रुप का नोटिफिकेशन नहीं आए तो ट्विटर का नोटिफिकेशन आ जाएगा। तो इन केसेस के लिए जो है मैं ट्विटर एंड टेलीग्राम दोनों, क्योंकि ऑब्वियसली टेलीग्राम में कभी-कभी कमेंट सेक्शन रहेगा, कभी नहीं रहेगा, और ट्विटर में हमेशा कमेंट सेक्शन रहेगा, तो इसके लिए, और यूट्यूब पे तो है ही, तो इसके लिए मैं दोनों जगह पे इक्वली एक्टिव रहने की कोशिश करूँगा। और यहाँ पे जो है ट्विटर एंड टेलीग्राम दोनों को लिंक यूट्यूब से करूँगा एंड तीनों को एक चेन में लिंक करके जो हम आगे बढ़ेंगे, तो इससे काफ़ी फ़ायदा होने वाला है। अब सवाल आता है कि टेलीग्राम ग्रुप का नाम क्या है, ट्विटर का हैंडल क्या है, ये सब कुछ तो ये अभी नहीं मिलेगा, थोड़े दिन बाद मैं आपको ये दूंगा। और अभी क्योंकि काम चल रहा है इसके ऊपर, मैंने जस्ट आपको अपडेट कर दिया है। स्टार्ट करते हैं एंड आगे बढ़ते हैं। बहुत सारी बातें हो चुकी है, लेकिन मैं आपको ज़रूर बोलूँगा, चाहे इस चैनल का हो चाहे इस चैनल का हो, दोनों का ट्विटर हैंडल और टेलीग्राम सेम रहेगा, ठीक है। और ये मैं आपको आगे जब लॉन्च होगा तब मैं आपको और डिटेल में बता दूंगा कि नाम क्या है वगैरह वगैरह। लेकिन फॉर द मोमेंट आप दोनों चैनल को सब्सक्राइब करके रखो अपडेट्स के लिए। एक दो दिन में ही अपडेट्स आ जाएगा, ज़्यादा से ज़्यादा कल या परसों, उससे ज़्यादा नहीं। इतने में मैं आपको सब कुछ बता दूंगा कैसे क्या लिंक रहेगा। ओके, एक और चीज़ मैं आपको बता दूं कि मैंने डिस्कस किया था सेल के बारे में, यहाँ पे आप देख सकते हो सेल के बारे में मैंने डिस्कस किया था तीन दिन पहले एंड आज उसी का अपडेट हम यहाँ पे उसी के अपडेट के बारे में हम बात करने वाले हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो लगातार गिरावट हो रही थी, यहाँ पे आप देख सकते हो लगातार यहाँ पे गिरावट हो रही है एंड मैंने आपको बताया था यहाँ पे अगर रिटेस्ट करने के लिए रुकेगा तो एक अच्छा अपॉर्चुनिटी बनेगा, बट इस लेवल को इसने जो है ब्रेक कर दिया और आज जो है ये और भी नीचे आ चुका है। सवाल आता है कि अब क्या होने वाला है इसमें, क्या यहाँ पे सब कुछ मतलब हमें बेच के निकल जाना चाहिए, क्या होना चाहिए। तो आ, मैंने यहाँ पे शॉर्ट टर्म के लिए बोला था कि दो तीन स्टॉप लॉस है, जिसमें से ये स्टॉप लॉस जो है एकदम लॉन्ग टर्म के लिए है, मतलब अगर आपको बहुत लॉन्ग टर्म के लिए जाना है, दो तीन साल होल्ड करना है या उससे भी ज़्यादा, ये स्टॉप लॉस जो है अगर आप पोजिशनल ट्रेड कर लो तो उसके लिए ये स्टॉप लॉस मेरे, मेरे सबसे बेस्ट था, ये स्टॉप लॉस। एंड ये स्टॉप लॉस स्विंग ट्रेडर्स के लिए था। तो स्विंग ट्रेडर्स के लिए तो यार आप कह सकते हो ट्रेड एक तरह से एक्टिव में नहीं हुआ, या किसी की एंट्री अगर uh, किसी ने इस ब्रेकआउट पे एंट्री करी होगी तो उस हिसाब से यहाँ पे जो है एग्जिट उन्होंने कर लिया होगा स्टॉप लॉस के हिसाब से। लेकिन यहाँ पे मुझे लगता है अभी भी स्टॉप लॉस तो हिट हो गया है, बट अपॉर्चुनिटी है, ठीक है। स्विंग में अभी कुछ खास अपॉर्चुनिटी दिखने रहा है क्योंकि स्विंग में हम एक मोमेंटम को ट्रे, ट्रेड करने की कोशिश करते हैं या एक मोमेंटम को जो है यहाँ पे कैच करने की कोशिश करते हैं। पोजिशनल ट्रेड अपॉर्चुनिटी है, अगर SWING TRADE OPPORTUNITY बनेगा मैं फिर अपडेट कर दूंगा। यहाँ पे मुझे लगता है कि ये स्टॉप लॉस अभी भी मेरा इंटैक्ट है क्योंकि मेरा पोजिशनल ट्रेड था और स्विंग दोनों आप कह सकते हो कम ज़्यादा क्वांटिटी था। SWING TRADE का मैंने यहाँ पे कुछ एग्जिट नहीं किया है क्योंकि मुझे नहीं लगता यहाँ से जो है गिरावट होने वाली है। देखो मेन बात क्या है, यहाँ पे मैं कोई रिकमेंडेशन नहीं दे रहा हूँ, लेकिन मेन बात यह है कि यहाँ पे पैनिक सेलिंग हुई है, ठीक है। अगर आपने डेटा देखा होगा F I S D I S का डेटा, तो यहाँ पे आपने देखा होगा F I S D I S का मिला करके लगभग उन्नीस सौ करोड़ की यहाँ पे बाइंग हुई है कल के दिन। मैं कल के दिन मंडे के दिन की बात कर रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे लगभग उन्नीस सौ करोड़ मतलब दो हज़ार करोड़ की बाइंग की है इंस्टीट्यूशंस ने। तो यहाँ पे सेलिंग किसके द्वारा हुई है? सेलिंग हुई है यहाँ पे F I Is and D I S के द्वारा नहीं, इंस्टीट्यूशंस के द्वारा नहीं, सेलिंग हुई है यहाँ पे रिटेल इन्वेस्टर्स के द्वारा और ये पैनिक सेलिंग है। और पैनिक सेलिंग में कभी भी मैं तो एग्जिट नहीं करता हूँ, ये मैंने कल भी आपको क्लियरली बताया था। तो सेम कॉन्सेप्ट यहाँ पे मुझे लगता है एक अच्छा अपॉर्चुनिटी है। अगर यहाँ पे आता है और चांसेस तो मुझे बहुत कम लगते हैं क्योंकि यहाँ पे जो गिरावट है जो मैंने कहा था वो ख़त्म हो चुका है। आप एक और वीडियो आएगा यहाँ पे सात बजे, कहाँ पे आएगा, सुबह सात बजे आएगा यंग स्क्रीनर पे, उसको ज़रूर से देखना। उसमें मैंने बैंक्स के बारे में आ, मैं बात करूंगा बैंक्स के बारे में कि वहाँ पे जो है क्या दिख रहा है, क्या हो, हो सकता है और क्या अपॉर्चुनिटी है। तो उसमें देखना यहाँ पे जो है लगभग यहाँ पे बॉटम बन चुका है और इसी वजह से यहाँ पे मुझे ज़्यादा गिरावट एक्सपेक्टेड नहीं है यहाँ पे। तो आ, मेरे हिसाब से मैं थोड़ा वेट करूँगा, यहाँ पे एक दो दिन और वेट करूँगा, एक ग्रीन कैंडल बनने दूंगा, क्योंकि यहाँ पे जब आप इस तरह का फॉल देखते हो तो यहाँ पे थोड़ा आपको वेट कर लेना चाहिए, एक ग्रीन कैंडल बनने देना चाहिए थोड़ा। यहाँ पे जब प्राइस स्टेबलाइज हो जाएगा तब यहाँ पे एक अच्छी अपॉर्चुनिटी आएगी, तो इसको ज़रूर से वॉच लिस्ट में मैं रखूँगा। अगेन रिकमेंडेशन आपको नहीं दे रहा हूँ, लेकिन वॉच लिस्ट में रहेगा और यहाँ पे मैं अपॉर्चुनिटी अभी भी देख रहा हूँ, लेकिन हाँ ग्रीन कैंडल के कंफर्मेशन के बाद जो है मैं कंफर्म हो जाऊँगा एंड then उसके बाद एक बहुत अच्छी एंट्री बनेगी। स्टॉप लॉस मेरा कुछ इस जगह के आसपास रहने वाला है, आप यहाँ पर भी रख सकते हो, बट यहाँ पे लॉन्ग टर्म का है तो मुझे ये उतना भी अच्छा नहीं लगा और इसीलिए मैं स्टॉप लॉस अपना ये रखूँगा। टारगेट के बारे में बात करें तो फर्स्ट टारगेट हमारा कहीं ना कहीं रहेगा यहाँ पर 150 का, क्योंकि यहाँ पे मंथली रेजिस्टेंस है। अगर आप जाओगे मंथली टाइम फ्रेम पे तो आप क्लियर दिखने देखने मिल जाएगा यहाँ पे मंथली रेजिस्टेंस था और उसी रेजिस्टेंस को रेस्पेक्ट दिया गया है। तो यहाँ पे फर्स्ट टारगेट ये रहेगा। सेकंड टारगेट उसके बाद जो है 180 के आसपास आप देख सकते हो, 183 आप देख सकते हो, ये भी रेजिस्टेंस ये यहाँ पे। थर्ड टारगेट 234 है, उसके बाद तो ये बढ़ता जाएगा, बट हम इतना दूर की अब नहीं देखेंगे अभी के टाइम पे। तो अभी फ़िलहाल के लिए जो है मेरा अपडेट यही था कि यहाँ पे मैं कोई पैनिक नहीं कर रहा हूँ कि लगातार जो है इतने इतने कैंडल्स बन रहे हैं, ऊपर से छब्बीस परसेंट पच्चीस परसेंट करेक्ट हो गया, कितने परसेंट हुआ है वैसे ये? ओके, सो इक्कीस परसेंट करेक्ट हुआ है और अगर आप हाई से देखोगे तो तेईस चौबीस परसेंट करेक्ट हो चुका है। अब इसके बाद तो यार कुछ बचा ही नहीं है, ऐसा नहीं होता है, ये पैनिक सेलिंग है और कुछ नहीं है। तो बस अब मुझे लगता है ज़्यादा से ज़्यादा एक से दो दिन का पेन अगर होगा भी तो होगा, मैक्सिमम मैक्सिमम कह रहा हूँ एक से दो दिन का पेन, क्योंकि बहुत सारे स्टॉक्स में पेन निकलता हुआ दिखा है, ग्रीन कैंडल में क्लोजिंग होती हुई दिखी है आज, और ज़्यादा आज पैनिक तो ना के बराबर था। अगर आप देखोगे ऐसे सेल भी डाउन था, इसके रिजल्ट्स ख़राब आए थे थोड़े से, इस वजह से ये डाउन था, बट अगर आप देखोगे ये लगभग चार परसेंट डाउन था, बहुत ज़्यादा ऐसे आठ दस परसेंट की गिरावट आज नहीं हुई है। और लगभग स्टॉक्स में जो है ज़्यादातर स्टॉक्स नॉर्मल थे, एकदम कुछ पॉजिटिव कुछ नेगेटिव इस तरह से थे। ठीक है, अब एग्जिट करते हैं वीडियो को, एग्जिट करते हैं नहीं मतलब एंड करते हैं वीडियो को। वीडियो अच्छा लगा लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। एंड हाँ, जल्द जल्द ही आने वाला है टेलीग्राम ग्रुप एंड ट्विटर, यहाँ पे दोनों पे जो है आपको एकदम आप कह सकते हो अप टू डेट इन्फॉर्मेशन मिलता रहेगा कि कब क्या होने वाला है, और वीडियो से पहले आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा, ये भी बहुत इंटरेस्टिंग बात है। और इसके साथ ही कोई भी रिकमेंडेशन नहीं है, लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना अपडेट के लिए। जय हिंद एंड thanks for watching.